आपके प्यार को पाने के लिए आप किस हद तक जाओगे आपके एक जूट से अगर लोगों की जिन्दगी बरवात हो तो क्या करोगे हलो फैंस आज के हमारे मुवी विकर पाक 2004 की एक मिस्ट्री मुवी है इस मुवी की स्टोरी डेलिंग यह बहुत ही अलग है जो इसे बहुत ही इंट्रस्टिंग बनाती है वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहते हो अगर आप कोई विडिय अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा कमेंट भी कर दीजिए जिसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है तब बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन क्यारेक्टर जिसका नाम है मैथ्यू यह एक रिंग बाय करता हुआ हम देख सकते हैं वो शॉप में आया और उसे कौन सी रिंग बाय करनी चाहिए यह उसे समझ में नहीं आ रहा था जैलर ने उसे कहा कि आपकी दिल को जो अच्छे लगे वो आपको बाय करनी चाहिए इसके बाद मैथ्यू सीटी में अपने एक पुरा बाता चलता है कि मैथ्यू की गल्फेंड है जिसका नाम है रेवेका रेवेका के ब्रदर के साथ ही मैथ्यू काम करता है इसके बाद हम देखते हैं कि मैथ्यू अपनी बिजनेस मिटिंग के लिए आया हुआ है वहाँ पर उसकी गल्फेंड रेवेका भी आ जाती है यह एक चाइनीज कमपनी के साथ डील कर रहे हैं जो उनके कमपनी के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है इसी डील की वज़े से मैथ्यू को चायना भी जाना पड़ेगा मैथ्यू को बात करते करते जरा अंगमफटेबल लगता है तो वाश्रूम जाता है वाश्रूम में उसे एक भूकने वाला था और उसकी गर्ल्फरेंट रेबेका वाहा थी अपने आपको उसने फिर छुपा लिया इसके बाद मैथ्यू और लिसा में क्या हुआ था यह फ्लैश बैक में हमें पता चलेगा इसमें हम देखते हैं कि मैथ्यू पहले वीडियो स्टोर में काम करता था उस उसे ऐसे ही जाने नहीं दे सकता था तो उसका पीछा करने लग गया उसे फिर पता चला कि लिसा एक डांसर है इसके बाद हम फिर से प्रेजेंट देखते हैं मैथ्यू को लिसा का आवाज आया था तो फोन बूत के पास हो गया वहापर उसे एक होटेल का कार्ड मिलता है ज मैथू वहाँ कि सब चीजे देखता है तो लिसा का एक मिरर उसी मिलता है इसके बाद हम फिर से फ्लैश बैक देखते हैं अभी-अभी मैथू को जो उसका फ्रेंड मिला था इसके साथ हम उसे देख सकते हैं मैथू के फ्रेंड का नाम लूख है जो एक शू शू शॉप चल इसके बाद मैथू ने प्रेंड किया कि एक शू सेल्समैन है उसने उससे कुछ फनी बात करने की कोशिश किये पर वो फेल हो गया है क्योंकि वो बहुत ही नर्वस है वो लिसा को शू पहना रहा था तो लिसा बुछती है तुम मेरा पीछा क्यों कर रही थे मैथू डर गया और कहता है कि प्लीज मुझे मिसंडरस्टान मत करना उसके पास लिसा के साइस के शूज नहीं है तो कहता है कि मैं ओडर करकर तुम्हें दे दूँगा मुझे तुम्हारा नमबर दे दो मैं तुम्हें अपडेट करतूँगा लिसा फिर बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती मैथू फिर नोटिस करता है कि लीसा ने बॉक्स पर कुछ लिखा हुआ है मैथू को उसने कल डेट पर इन्वाइट किया है अब वो बहुत ही खुश था कल उसके साथ वो डेट पर गया यह बहुत सारी बाते करते हैं मैथू ने लीसा को बताया कि उसे फोटोग्राफर बनना है बच्वेन वो चाहता था कि वो फिश की फोटोज ले जैसा बड़ा होता गया कि उसे रियलाइस हुआ हर चीज़े ब्यूटिफुल लग सकती है लीसा उसे कहती है तुम मेरी फोटो लो आज मझे बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है इसके बाद उसने उसे घर ड्रॉ इसके बाद एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो जाते हैं फिर सम्परेजन देखते हैं मैथ्यू को लीसा के रूम में एक फाड़ा हुआ न्यूस पेपर मिलता है यहाँ अपर एक फ्यूनरल की न्यूस है मैथ्यू को लगता है कि उसने लीसा को ढूंड लिया है वो अपने केता है कि आज मेरी भी डेट है तो प्लीज जल्दी आ जाना इसके बाद मैथ्यू उसी रेस्टॉर्ण में गया जहाँ पर उसने लीसा का आवाज सुना था वहां के बाद डेनर से हो गयता है जिस लटकी की हील टूटी हुई थी वो लटकी अगर वापस आया तो उसे एक बिल्डिंग में पहुचा ये आदमी एक डोर के बाहर था उसने घर के अंदर एक लेटर डाला दरवाजे पर रोज डाल कर वहाँ से चला गया उस आदमी के जाने के बाद मैथ्यू भी उस डोर के पास आया उस आदमी जो लेटर लिखा हुआ था ये उसने घर के अंद लेता है वो अपना खुद का एक लेटर लिग कर डोर से डाल देता है मैथू ने उस आदमी का पीछा किया इसी वज़े से उसे बहुत ही देर हो गए उसके फ्रेंड लूग को डेट पर जाना था पर अब वो लेट हो चुका है उस पर वो बहुत ही जादा गुस्सा था यह उ अपने प्यार को ढूण रहा था इसलिए उसने यह सब किया उस लड़की को भी अच्छा रिजन लगा और लूग को फिर से से कंड चांज मिल गया लूग फिर उस लड़की का प्ले देखने के लिए जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि मैथू ने जो लेटर लिखा था एक इसी को मिल चुका है इस लेटर में मैथू ने लिसा को एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया था अगले दिन मैथू ने बहुत वेट किया पर लिसा आई ही नहीं रात में फिर वो टैरिकली लिसा के घर पर पहुँचाता है उसके पास उसके घर की चावी थी तो अंदर घर में उसे उसका लेटर और टूटू हुई हिल भी मिली अजानक से डोर का आवाज आया और कोई घर में आ चुका था मैथू फिर बाहर निकला पर घर में और कोई लड़की थी यह लड़की मैथू से बहुत ही डर गे उसे लगा कि मैथू उसे हट कर सकता है यह लड़की हम इसको जर्वब रगा वो मैंथू को फ़र्स टेट करती है वो मैंथ्व से कहती है कि मैं आज बहुत ही डर रही हूँ उसका एक्स बॉइफ्रेंड कंटिंउसली उसका पीछा कर रहा है वो मैंथ्व को आज रात उसके साथ ही रूखनी के हैं मैं तो भी उससे समझ लेता है और अच्छा सा जॉब मिला है तो अब उसे मूव करना पड़ेगा वो लिसा से कहता है कि मेरे साथ तुम में नियॉयोक चलोगी वो अब उसके साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहना जाता है लिसा है सुनकर बहुत ही सप्राइस थे वो उसे कहती है कल मुझे तुम पाग में मिलना तब मैं तुमें मेरा आंसर दूँगी अगले दिन मैथू ने बाग में वेट किया पर लिसा आई ही नहीं वो फिर लिसा के रियल सेल की जगा पर गया वोहाँ पर लिसा के इंस्ट्रक्टर से उसे पता चला कि लिसा अचानक से टूर पर चली गई है उसने मैथू के लिए कुछ भी नहीं छोड़ा इसके बाद हम फिर से प्रेजेंट देखते है मैथू और एलेक्स ये दोनों इंटिमेट हुए थे सुबा होने पर एलेक्स मैथ्यो के लिए ब्रेकफास बना दिये वो एक नर्स है तो उसे जॉब पर जाना था वो मैथ्यो को कहती है कि रात में मैं वापस आ जाओंगे अगर तुम चाहो तो यहीं रुख सकते हो एलेक्स को फिर हम गाड़ी में आकर रोते हुए देख सकते हैं फिर से हमें फ्लैश बैक दिखाय जाता है जिसमें हमें पता चलता है कि लीसा और एलेक्स एक दूसरी की नेबर्स थी इन दोनों में अच्छी फ्रेंट्चिप हो चुकी थी इसके बाद एलेक्स अपने खुद के घर में आती है वो अभी-अभी मैथ्यो के साथ जिस घर में थी वो एक्च्छल में लीसा का ही घर था लीसा एलेक्स के घर पर आई हुई है एक्च्छल में लीसा का बॉइफ्रेंट उसे स्टॉक कर रहा था तो लीसा एलेक्स के घर पर रहे रही थी कल राद जो भी हुआ तो ये सब मैथ्यो लूक को बताता है एलेस के लिसा की तरह ही शूस थे घर में सब चीजे उसे लीसा की तरह ही लग रही थी यह सब मैथ्यो को बहुत ही अजीब लगता है इसके बाद निकसिन में हमें पता चलता है ल्यूक जिस लड़की के साथ डेट पर गया हुआ था यह एलेक्स ही थी एलेक्स और ल्यूक बात कर रहे थे मैथ्यू और लीसा की वीच में जो भी सब हुआ है के सब ल्यूक एलेक्स को बताता है यह दोनों आज राद एक डेट पर जाने वाली थे एलेक्स कहती है कि मेरी तवियत खराब हो चुकी है ल्यूक को बहुत ही वीर्ड लगता है क्योंकि एलेक्स उसे बहुत दिनों से इग्नोर कर रही है वो फिर एलेक्स और गुस्ता हो जाता है कहता है हर बार मुझे तुम कुछ अलग स्टोरी सुनाती हो एलेक्स को ड्रॉप करकर वहाँ से बचला गया अगले दिन जब ल्यूक और मैथ्यू हैंग आउट कर रहे थे ल्यूक क्याता है कि तुम में मेरी गर्फरेंट से मिल सकते हो वो उसे एलेक्स के प्ले पर इन्वाइट करता है जब एलेक्स मैथ्यू के साथ इंटिमेट हुई थी तो उसने मैथ्यू का हैंकर चिप ले लिया था लिसा एलेक्स के घर पर ही है तो इस हैंकर चिप को नोटिस करती है वो एलेक्स को गयती है कि मैथ्यू के हैंकर चिप की तरह ही लग रहा है एलेक्स उसे कहती है ऐसा नहीं हो सकता तुमें कुछ गलत लग रहा है इसके बाद हम फिर से flashback देखते है Matthew एक दिन पाक में था तब भी Alex ने उसे first time देखा था उसे फिर Matthew से पहले नजर में ही प्यार हो गया उसने Matthew का पीछा किया और उसे पता चला कि Matthew एक वीडियो स्टोर में काम करता है Alex ने अपना कैमेरा Matthew को रिपेर करने के लिए दिया था Matthew ने जिस वीडियो में Lisa को first time देखा था यह Alex ने शूट की थे Alex अपना कैमेरा लेने के लिए वापस गई तो भी उसने नोटिस किया Matthew लिसा में इंट्रस्टेड है इससे उसका दिल तूट गया था जब मैथू और लिसा की बीच में relationship हुई तो यह सब Alex देखा करती थी और फिर से हम present देखते हैं लिसा को लंडन में एक जौब मिल चुका था तो अब यहां से वो जाने वाली थी उसने रियलाइज किया कि वो अपना मिरर शायद रेस्टोरेंट में छोड़ कर आई है वहाँ पर जब वो पोची तो वहाँ के बार्टेंडर ने मैथू का लेटर उससे दे दिया यह लेटर पढ़कर उसे बहुत ही अच्छा लगता है मैथू को कौल करने का ट्राइ कर दिया पर मैथू घर पर नहीं था अज रात मैथू भी इस शेहर से चले जाने वाला था वो अपना टिकेट बाई करता है लिसा भी वही अपना टिकेट बाई करने के लिए आई हुई थी पर एक दुसरे को इन्हेंने नोटिस नहीं किया रात में फिर मैथू लूक की गर्ल्फरेंड का यानि यह एलेक्स का शो़ देखने के लिए आया मैथू का अब तक पता नहीं है कि एलेक्स लूक की गर्ल्फरेंड है जब वो शो़ देखने के लिए आता है तो एलेक्स मैथू को नोटिस करती है उसने बहुत सारा मेचप पहना हुआ था तो मैथ्यू उसे पहचान नहीं पाता एलेक्स लूक के साथ मैथ्यू को नहीं देख सकती तो अपने मेकप रूम में गई और खुद को लॉक कर लिया इसके बाद हम फिर से पास देखते हैं मेथ्यू ने अभी-भी लिसा को उसके साथ नुइ-यॉक जाने के लिए पूछा था लिसा को अचानक से टूर का ओफर आया तो उसे जाना पड़ेगा वो मैथ्यू के लिए एक लिटर लिखती है और एलेक्स को दे दीती है एलेक्स उससे पूछती है क्या तुम उसके साथ नी यॉक जाने वाली थी लिसा कहती है कि मैं अफकोस जाने वाली थी मैं उससे प्यार करती हो उसके साथ ही मुझे रहना है लिसा ने मैथ्यो के अपार्मेंट की की भी एलेक्स को दे दी थी Alex Matthew को यह letter देने के लिए कि Matthew घर पर नहीं था तो उसे गर में वाँ गए Lisa का letter वहार रखती है पर notice करती है Lisa ने बहुत सारे message Matthew को दिये हुए है Alex Matthew से प्यार करती थी तो जेलसी में उसने सब कुछ Lisa के messages मिटा दिये जो letter Lisa Matthew को दे कर गई थी ये लेटर भी उसने अपने पास ही रखा मैथू बीचारा लिसा का वेट ही करता रहा और फिर से हम प्रेजेंट देखते हैं लूक और एलेक्स एक साथ थे तो इक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते हैं लूक के घर पर मैथू को कॉल आया जो एलेक्स ने पिक अप किया ये जल्दी से वो फोन लूक को दे देती है जैने कि मैथू उसे पहचान ना पाए यहाँ पर एलेक्स को बता जलता है ये मैथू उसके घर पर है वो फिर मैथू को कॉल लगा दिया गहती है कि मैं जल्दी से घर पर आ जाऊंगी लिसा को मैथू का नंबर मिला था उसने फिर से ट्राइ करनी की कोशिश की इस बार एक कॉल लूक उठाता है लिसा लूक को बताती है मुझे उसे मिलना है एक जगा बताती है जहाँ पर मैथू उसे मिल सकता है जब एलेक्स लिसा के घर पर आई जहाँ पर मैथू है तब मैथू उसे बैठने के लिगाता है मैथू को सब चीज़े बहुत ही अलग लग रही थी उसे हंडेट बसें लग रहा था कि अपार्मेंट लिसा काई है उसने फिर एक ट्रिक की और लिसा के साइस के शूज वो बाई करकर लाया यह शूज वो एलेक्स को पहनाता है और एलेक्स को फीट नहीं होते है वो समझ जाता है कुछ ना कुछ तो घटबड है एविनिंग में एलेक्स और लिउक की डेट थी इसी डेट पर लूक एलेक्स से मिलवानी केरे मैंथ्यू को भी बुला लेता है मैंथ्यू जब एलेक्स को यहां देखता है तो उसे बहुत ही शौक लगता है वो समझ चुगा है कि एलेक्स उससे जूट बोल रही थी जिस apartment में हो था वो Lisa का ही था वो Alex से बात करने लगता है वो से कहता है कभी-कभी आप जो लोगों को समझते हो वो वैसे नहीं होते है तो फिर Matthew को Lisa के apartment में जो लड़की थी उसके बारे में बोचता है Matthew कहता है कि वो एक बहुत ही जुटी लड़की थी अलेसी सुपर कहती है तुम पूरी बात पता नहीं है शायद उसके हालात कुछ अलग हो तुम अपने आपको इस तरह से विक्टिम नहीं बना सकते है ना तो इस पर ज़रा चीड गया है तो कहता है तुम ये सब क्या बात करी हो अलेस कहती है ये शायद वो लड़की तुमसे बहुत पहले से प्यार करती थी जैसे तुम्हें लिसा को देखते हुए फर्स टाइम में ही प्यार हो गया था शायद उसके साथ भी ऐसा ही हुआ था शायद तो तुमसे भी फर्स टाइम में ही प्यार करने लग गई थी किया था मैं तू फिर भागते वागते उस जगाबर जाता है पर उसे लेट हो गया वो लिसा को ढूंटे दूंटे एरपोर्ट तक आ गया हर जगा पर वो लिसा को ढूंट रहा था तब इसकी गर्ड़्रेंड रेवेका उसे लेने के लिए वहाँ आ गए एक्चुल में ये व बहुत ही हार ब्रोकन थी क्योंकि मैथ्यू से मिल नहीं पाई एलेक्स लिसा को कॉल करती है और सब को सच सच बता देती है लिसा एक जगह पर वेट का रोने लग गई थी तब मैथ्यू उसे ढूंड लेता है यह एक दूसरे को देखकर गले लगा लेते हैं इसी तरीके से बह सब्सक्राइब के साथ तब तक लिए थैंक्यों और आप अपने आपका ख्याल रखिये हुआ है यार अभ हुआ है ऑग है जगा अपकी थैंक्पार आपधो तो नहीं है सब्सक्राइब के विस्ट PF नहीं पेखके साथ हैं जगह पहँआ है जगप विद्ट झाल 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 हुआ हुआ है लाद बस्कैन है लाद लाद